नमस्तार दोस्तों कैसे हो आप सब लोग मैं सुजाता कार्थिक स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चानल इन माई ड्रिम गार्डन में आज हम बात करेंगे सोन चमपा के पौधे के बारे में इसमें तीन प्रकार के फूल आते हैं तीन रंगों में एक तो सफीद एक औरंज और एक पीला मेरे पास ये सफीद रंग के फूल वाला पौधा है और ये हाइब्रिड वराइटी का पौधा है जो बहुत जल्दी ही कर सकते हैं अब हम बात करते हैं रिक्वायर्मेंट्स के बारे में इसे कौन-कौन सी इस प्रकार की घूप की जरूरत है मिट्टी की जरूरत है आधी पहले बात करते हैं हम इसे धूप की कितनी जरूरत है इस प्लांट को इस प्लांट को तीन से चार घंटे की डायरेक्ट स अनलाइट मिलता रहे। उसकी बात बात करते हैं इस पौधे की मिट्टी की। मिट्टी आप ऐसा बनाए थाकि पानी उसमें जमाना हो, काफी पूरस हो। उसमें आप कोकोपीट मिलाईएगा। उसकी बात सैंड, परलाइट और ग्राउंड सॉयल एकुल मात्रा में मिलाईए और इसकी पौट की मिट्टी तयार कीजेगा। बात करते हैं आप पानी की। पानी इसे बराबर सही मात्रा में दीजिए। एक दिन में एक बार पानी देना उचित होगा। आप क्लाइमेक के हिसाब से भी थोड़ा बदलाव कर सकते हैं। ओबर वाटरिंग ना करें इससे जो है पौधा गल सकता है। अब बात करते हैं प्रपगेशन की। ये बड़े ही आराम से स्टेन कटिंग के द्वारा प्रपगेट हो जाता है। अब हम बात करेंगे खाथ की। इससे आप और्गानिक खाथ भी दे सकते हैं जैसे कावडं कमपोस या बर्मी कमपोस और आप उसे इन और्गानिक भी दे सकते हैं जैसे एन पी के। वैसे आप इसे एक मुठी बोन मील जरूर दीजेगा दो मेने में एक पार ताकि इसे फ्लारिंग इसमें बढ़िया हो। यसे ये वास्तों की हिसाब से भी ये पौधा घर में रखना काफी ही शुब माना जाता है और आप भी इस पौधे को अपने घर में घर के बगीचे में शामिल करेंगे। सबको दिपाली की हार्डिक शुब करना है और प्लीस मेरा सब्सक्राइब करिएगा चैनल बाई